जैसा कि मैंने कल शाम को ट्वीट करके बताया था कि आज एक बहुत ही संसनी खेज खबर मैं आप सब के सामने रखने वाली हैं तो मैं सभी मीडिया के साथियों से देश भर के लोगों को ये बताना चाती हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करलू अपना पुलिटिकल करियर बचा लू अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लू और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में ED द्वारा मुझे गिरफतार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी विक्ति के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जनता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेता को अब वो कुछलना चाते हैं खतम करना चाते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेत्रित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया पहले सतेंद्र जैन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोधिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजय सिंग जी की गि इज्रिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है। अब भारतिय जनता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आमादमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं। वो मुझे गिरफतार करेंगे, वो सौरभ भारदवाज को गिरफतार करेंगे, वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफतार करेंगे। भारतिय जंता पार्टी ने ये उमीद करी थी कि अर्विंद केजरिवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी, आम आदमी पार्टी तूट जाएगी, आम आदमी पार्टी का मुराल डाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी सीनियर लीडर्शिप जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की रैली के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आएं पिछले दस दिन से आम आदमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संघर्ष के बाद अब भारतिय जन्ता पार्टी को लगता है कि आम आदमी पार्टी के टॉप चार लीडर्स को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरब भारदवाज को जेल में डाला जाएगा दुर्गेश पाठक को जेल में डाला जाएगा और अगर चड़ा को जेल में डाला जाएगा मुझे ये बताया गया कि आने वाले कुछी दिनों में मेरे पर्सनल रेजिदेंस पे ED की रेड होगी ना सिर्फ मेरे घर में ED की रेड होगी मेरे रिष् ही समय बार हमें गिरफतार किया जाएंगा। मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूं कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं। हम अर्विंद केजरीवाल के सिपाही हैं। हम भगत सिंग के चेले हैं। जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता, हर विधायक, हर कार्यकरता में आखरी सांस तक बची हैं। तो हम अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए, इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए, इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे। आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो, आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो, आप चाहे एक कारिकर्ता को उठा के जेल में डालो, आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगां दसों और लोग अर्विंद केजरिवाल जी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आएंगे